Hello दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसे कि कुछ दिन पहले मैंने avita Pura का रिव्यू किया था, लैपटॉप जो है avita Pura, उसका जो रिव्यू दिया था, और मैंने कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूँ कि उसका Boot time क्या रहने वाला है और उसमें कुछ गेमिंग टेस्ट भी करेंगे और ये भी बताएंगे कि इसका जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है वो कितना जीबी रैम रिजर्व करके रखा है। तो चलिए सीधा पॉइंट पे आते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा टोटल 475 GB SSD था, 512 GB SSD था। तो इसका एक बार आपको प्रॉपर्टीज़ दिखा देते हैं। तो आप प्रॉपर्टीज़ में यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर कुल मिलाकर 6.95 GB approx इसका खाली है, यानी कि लगभग एक जी बी अप्रॉक्स जो है वो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स यूज़ कर रहा है। यानी कि हम मान सकते हैं कि इसमें एक जी बी ग्राफिक्स है। जैसे कि एच पी के लैपटॉप में था, उसमें लगभग दो जी बी रखे हुए था रिजर्व करके इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स जो है, ठीक है। इसमें एक जी बी है तो ठीक है। तो चलिए देखते हैं आखिर इसका परफॉर्मेंस क्या रहने वाला है और गेमिंग में इस कैसा परफॉर्मेंस देगा। लेकिन उससे पहले उससे पहले हम लोग इसका करने वाले हैं Boot time test. तो चलिए जल्दी से लैपटॉप को कर लेते हैं बंद और देखते हैं कि इसका Boot time क्या रहने वाला है। तो मेरा लैपटॉप हो चुका है बंद। अब चलिए इसे करते हैं एक बार ओपन, मीन्स ऑन करते हैं। आप टाइम देख देख सकते हैं इधर। तो अप्रॉक्स सात से आठ सेकेंड में मेरा लैपटॉप खुल चुका है। तो Boot time test की बात करें तो इसमें आपको हमेशा सात से आठ सेकेंड का Boot time मिलेगा, इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलने वाला है, मैक्सिमम इतना ही मिलेगा। तो Boot time तो काफ़ी सही है, सात से आठ सेकेंड। और रीस्टार्ट की बात करें तो रीस्टार्ट में आपको मोस्टली वही दस से पंद्रह सेकेंड के आसपास, पंद्रह सेकेंड हार्डली आपको रीस्टार्ट में मिलेगा देखने को। तो चलिए अब बढ़ते हैं गेमिंग टेस्ट की ओर और, खोल लेते हैं अपना GTA 5। तो GTA 5 में दोस्तों जैसे कि पहले से बेंचमार्क टेस्ट जो रहता है हम लोग वो करने वाले हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं बेंचमार्क टेस्ट में ये कितना FPS दे रहा है। तो सेटिंग में आके यहाँ ग्राफिक्स में जाइएगा तो यहाँ बेंचमार्क टेस्ट रहता है नीचे। तो चलिए एक बार शुरू करते हैं बेंचमार्क टेस्ट। तो अभी twenty nine thirty F P S दे रहा है। देखते हैं मिनिमम कितना जाता है और मैक्सिमम कितना रहेगा।
तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मैक्सिमम 30 FPS आपको मिल रहा है इसमें। और मिनिमम की बात करें तो मिनिमम तो 29 आ रहा है, उससे नीचे नहीं गिर रहा है FPS। तो 30 FPS भी बुरा नहीं है, बट अब ये देखने की बात है कि क्या गेम स्मूथनेस के साथ चलेगी या नहीं चलेगी। सबसे बड़ा बात ये होता है। यहाँ तो FPS में तो नॉर्मली आपको दिख जा रहा है कितना FPS है, फ्लक्चुएशन कितना है, तो फ्लक्चुएशन तो हम ना के बराबर ही बोलेंगे, बहुत बहुत ज़्यादा कम है। तो अब देखते हैं कि आखिर गेमिंग टेस्ट में, गेमिंग परफॉर्मेंस में क्या कोई भी लैग देखने को मिलता है और गेम कितना स्मूथ रहने वाला है। क्योंकि बात करें अगर पच्चीस हज़ार रुपये के लैपटॉप की, तो इसमें अगर GTA 5 जैसा गेम बिना लैग के चल रहा है तो ये बहुत बड़ी बात है। सबसे पहला, पहला बात तो यही होगा कि पच्चीस हज़ार के लैपटॉप में GTA 5 चल रहा है। और ये इतना कांस्टेंट FPS देने का रीज़न है SSD, क्योंकि ये SSD variant है और SSD में ही अब जाहिर सी बात है हार्ड डिस्क तो है नहीं, तो गेम SSD में ही है, तो इसीलिए ये गेम को थोड़ा बूस्ट कर दिया है और जिसकी वजह से इसमें FPS आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है और कांस्टेंट देखने को मिल रहा है। और रही बात HP वाले लैपटॉप में, तो उससे अगर कंपैरिजन करें तो उसमें भाई लोग five point nine two G B ही खाली था रैम, इसमें लगभग सात जी बी खाली है रैम, यहाँ एक जी बी रैम ज़्यादा भी है। भले इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स एक जी बी है उस पर चल रहा है गेम, बट यहाँ एस एस डी भी है, इसीलिए आपको गेम में फुल स्मूथनेस देखने को मिलेगा और कोई भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। मैंने इस लैपटॉप पे continue one hour game play किया और मुझे माइनर ही कहीं वैसा हल्का फुल्का लैग देखने को मिला जो कि नोटिसेबल भी वैसा नहीं था। तो अगर गेम प्ले की बात करें तो स्मूथ गेम प्ले है, हाँ भले सिक्सटी एफ पी एस पे नहीं है बट थर्टी एफ पी एस पे है और गेम प्ले एक नंबर है, कोई इशू आपको नहीं आने वाला इस लैपटॉप के साथ। तो अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड के अंदर है तो आप आंख बंद करके इस लैपटॉप के साथ जा सकते हैं। बहुत लोगों ने इस लैपटॉप की बहुत बुराई की है कि इसका क्वालिटी चीप है या फिर ऐसा कुछ है, बट कोई चीप क्वालिटी नहीं है, कुछ वैसा इशू नहीं है इसमें। प्रोडक्ट क्वालिटी भी अच्छा है, एक हाथ से भी आप उठाइएगा तो लगेगा कि हाँ क्वालिटी है, क्योंकि चीप क्वालिटी एक हाथ से उठाइएगा तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ एक होता है फाइबर जो थोड़ा सा लच लच टाइप वाला फाइबर रहता है जो बहुत वीक रहता है, वो भी सीन नहीं है। हाँ बस इस लैपटॉप में एक चीज़ है जो आप लोगों को बताना चाहेंगे, इसका जो यूएसबी पोर्ट है, ठीक है, वो थोड़ा सा टाइट है स्टार्टिंग में, मीन्स टाइट बोले तो लगाने में भी थोड़ा सा बहुत ज़्यादा टाइट है और निकालने में भी बहुत ज़्यादा टाइट है, बट वो धीरे धीरे फिर अब नॉर्मल हो गया है। तो भाई लोग गेम प्ले बहुत ही स्मूथ होने वाला है इस लैपटॉप में।
और बात करें अगर इस प्राइस रेंज के लैपटॉप की, तो मुझे नहीं लगता कि और किसी लैपटॉप में GTA 5 इतना स्मूथली चल सकता है। तो यह प्लस पॉइंट हो जाता है कि इसमें एस एस डी है, प्लस आपको सात जी बी रैम मिल रहा है जो कि इनफ है। आप कोई भी काम करेंगे उसके लिए इनफ है सात जी बी रैम, और एक जी बी आपका जो ग्राफिक्स मिल रहा है इंटीग्रेटेड। तो ये इस प्राइस पॉइंट पे ये लैपटॉप बेस्ट होने वाला है। और आप लोगों को अगर जनरली थोड़ा बहुत वर्क रहता है तो आप लोग आंख बंद करके इस लैपटॉप के साथ जा सकते हैं। और इस लैपटॉप में और कोई भी इशू नहीं है किसी भी चीज़ का। इसका अगर बात करें हम स्क्रीन क्वालिटी की, तो स्क्रीन क्वालिटी भी ज़बरदस्त है। ऐसा नहीं है कि ब्राइटनेस बहुत कम है, वो सीन नहीं है। ब्राइटनेस भी इसका सही है, क्वालिटी भी इसका बहुत सही है। और बात करें अगर बैटरी बैकअप की, तो बैटरी बैकअप ये अराउंड four to five five hour दे देता है, मतलब उससे कम नहीं देगा, चार घंटा प्लस ही देता है बैटरी बैकअप। तो ओवरऑल एक बेसिक यूज़ के लिए भी सही है और हल्का फुल्का गेमिंग के लिए भी ये लैपटॉप सही है। और आप कोई भी लैपटॉप लीजिए, चाहे वो एक लाख का हो, चाहे वो पच्चीस हज़ार का हो, चाहे वो पचास हज़ार का हो, हम एक चीज़ रिकमेंड करेंगे, आप जब भी गेमिंग करें तो एक नीचे कूलिंग पैड ज़रूर लगा लें लैपटॉप का, उससे परफॉर्मेंस इन्हेंस होता है। नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं कि किस तरह से आप अपने लैपटॉप के गेमिंग परफॉर्मेंस को और इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस कैटेगरीज़ में मैं वीडियोज़ रेगुलर अपडेट करता रहूँगा। और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और भाई लोग, इस वीडियो में बस इतना ही था, इससे ज़्यादा और कुछ इन्फॉर्मेशन देने के लिए नहीं है इस लैपटॉप के बारे में। और भी आप लोगों का अगर कोई क्वेरी होगा इस लैपटॉप के रिगार्डिंग तो आप लोग मुझे ईमेल कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम का आईडी दिया हुआ है, आप वहाँ हमको मैसेज कर सकते हैं। मेरा फेसबुक का पेज का भी लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। जितना जल्दी से जल्दी हो सकेगा मैं आप लोगों के क्वेरीज को सॉल्व करूँगा। और दोस्तों, बहुत जल्द हम लोगों की यूट्यूब फैमिली वन के होने वाली है, तो उम्मीद है आप लोग ऐसे ही प्यार मुझे हमेशा देते रहेंगे और हमारी फैमिली फिर धीरे धीरे और इंक्रीज़ होती रहेगी। तब तक के लिए दोस्तों, bye bye and have a safe and happy Diwali.